Welcome to Chemistry Academy students आज की वीडियो में पढ़ेंगे कि आपको एक क्वेश्चन दिया गया है और आपसे पूछा गया है कि इनमें से बताना है कि किसका Magnetic Dipole Moment जो है ना, सिर्फ Magnetic Moment की बात हो रही है कि Magnetic Moment किसका 35 का स्क्वायर रूट है। यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है कि which of the following has the value of magnetic moment, कितनी वैल्यू दी गई है, Magnetic Moment की वैल्यू दी गई है कि 35 का स्क्वायर रूट। यहाँ पे फोर ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आपने इनमें से बताना है कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। अब आप लोगों ने ज़हन में रखना है कि जब भी इस तरह का क्वेश्चन आ जाए Magnetic Moment कैलकुलेट करना हो तो उसके लिए आपने एक फार्मूला यूज़ करना है N into N plus two square root. ठीक हो गया जी। अब फार्मूला याद करने के बाद क्या करना है आप लोगों ने, उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखनी है और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कैलकुलेट करने हैं। जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो लास्ट पे देख सकते हैं थ्री डी थ्री आ रहा है, इसके लास्ट पे थ्री डी फाइव आ रहा है, इसके थ्री डी सिक्स आ रहा है, थ्री डी नाइन आ रहा है। ये जितने भी डी में इलेक्ट्रॉन बच रहे हैं ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं। यानी कि अगर देखा जाए क्रोमियम प्लस थ्री के पास देखा जाए तो तीन इलेक्ट्रॉन है, एम एन प्लस टू के पास देखा जाए तो पाँच हैं, इसी तरह एफ ई प्लस टू के पास फोर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है और सी यू प्लस टू के पास वन इलेक्ट्रॉन पेयर है। अब जितने ये इलेक्ट्रॉन पेयर आ गए इनकी वैल्यू आप लोगों ने इस एन की जगह पे पुट करनी है। पुट करने के बाद आपने इसका स्क्वायर रूट भी लेना है। अब देखिए फॉर्मूले में अगर मैं एन की वैल्यू थ्री पुट करता हूँ, three into three plus two put करें, ठीक है, तो क्या आंसर आ गया, थ्री प्लस टू फाइव आ गया, फाइव को इस थ्री से मल्टीप्लाई करें तो फिफ्टीन आ जाएगा। ऊपर आप लोगों ने स्क्वायर रूट ले लेना है, तो देखिए पहला आ गया हमारे पास फिफ्टीन का स्क्वायर रूट। इसी तरह आप लोगों ने जब फाइव पुट करेंगे तो यहाँ पे फाइव आ जाएगा, यहाँ पर टू आ जाएगा, सेवन, सेवन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी फाइव आ जाएगा। इस तरह सभी की वैल्यू आप लोगों ने इस फॉर्मूले में पुट करनी है। पुट करने के बाद आपने स्क्वायर रूट लेना है, तो इस तरह आपके पास Magnetic Moment आ जाएगा। बात की समझ आई सभी स्टूडेंट्स को। तो अब इसमें देखा जाए कि अगर एम एन प्लस टू की बात की जाए ना, तो उसके पास यानी कि उसका Magnetic Moment आ रहा है थर्टी फाइव का स्क्वायर रूट। तो थर्टी फाइव का स्क्वायर रूट हम देख सकते हैं कि इस ऑप्शन में थर्टी फाइव का स्क्वायर रूट किसका ऑप्शन आ रहा है जी, एम एन प्लस टू, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन करेक्ट है। बात की समझ आ गई है। तो आप लोगों ने सिंपल ये वाला फॉर्मूला याद करना Magnetic Moment के लिए और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कैलकुलेट करने सीखने। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की वैल्यू पुट करनी इस फॉर्मूले में, तो आपके पास Magnetic Moment आ जाएगा। इसका मतलब है कि थर्टी फाइव का स्क्वायर रूट किसका Magnetic Moment है जी, एम एन प्लस टू का। तो ये आज की वीडियो थी, उम्मीद है कि आपको वीडियो की समझ आ गई। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरा चैनल Chemistry Academy सब्सक्राइब कर दें।